आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। भारत में ना अक्सर पैसों वाले पॉडकास्ट ज़्यादा सुनते हैं लोग, फिर क्राइम वाले पॉडकास्ट सुनते हैं, भूत प्रेत वाले पॉडकास्ट। <laughs> पर दुनिया का सबसे बड़ा भूत प्रेत आज according to me climate change है, ग्लोबल वार्मिंग है। पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि दुनिया में हो रहा क्या है, क्योंकि climate change के बारे में हर कोई थोड़ा बहुत जानता है, पर एक पिक्चर ड्रॉ आउट कर दीजिए कि आ, अगर हमने climate change के बारे में नहीं सोचा तो फिर 2035 तक, 2045 तक, जो 10 साल दूर है, 20 साल दूर है, मुंबई में, दिल्ली में, गुजरात में, बंगाल में क्या होने वाला है?
सो मैं मुंबई की बात करूँ, बंगाल की बात करूँ, राइट, uh, मैं आपको मेरा फ्रेम ऑफ माइंड बताता हूँ। मैं मेरे पापा मम्मी के साथ में डिस्कस कर रहा था कि घर लेना चाहिए क्या, एंड मैं पला बड़ा बॉम्बे में हूँ, uh, कट्टर मुंबईया हूँ, और मैं बोल रहा हूँ उनको कि नहीं यार, यहाँ पे ना अगले दस बीस तीस साल में तो चांसेस हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पानी का लेवल इतना ऊपर आ जाएगा कि शायद से बॉम्बे एग्जिस्ट नहीं करेगा।
हम्म, 10 साल में।
दस में नहीं, बट हाँ बीस तीस में आ, हमारी लोकेशन बीच के इतने पास में है, यहाँ पे आप सोचिए एक फुट दो फुट अगर ऊपर आ गया, आपके रास्ते कहाँ गए, पूरी लैंड सबमर्ज्ड है। तो आ, तो जेन्युइन रिस्क है ये, बट ये क्यों हो रहा है एंड ये क्यों आ, दुनिया इस पर स्लोली एक्ट कर रही है, मैं आपको अगर एग्जांपल दूं तो जब आप और मैं स्कूल में थे, हम एक सुनते थे कि ओजोन लेयर गायब हो रहा है हमारे अर्थ के ऊपर, लाइक तेरह पंद्रह किलोमीटर दूर एक ओजोन के केमिकल की लेयर है जिससे सन की जो हार्मफुल किरणें हैं वो हम तक नहीं पहुंच रही।
हम्म।
अगर वो पहुंची तो स्किन कैंसर होगा, आ, पौधे मर रहे हैं, हम जी नहीं सकते थे, राइट।
हम्म।
ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा इशू था नाइन्टीज़ में जब हम स्कूल में थे।
प्रॉब्लम था।
हमने वो प्रॉब्लम को ओवरकम कर लिया। हमें लगता है कि यार मैंने दो आ, बिजली के बल्ब एक्स्ट्रा चालू कर दिए, एसी ज़्यादा लगा दिया, थोड़ा पेट्रोल वेस्ट कर दिया, सामान वेस्ट कर दिया, खाना वेस्ट कर दिया। इससे climate change विजुअलाइज नहीं होता, क्योंकि लगता है कि हाँ कहीं दूर दूर ग्लेशियर है, पहाड़ों में ना पानी, बर्फ़ पिघल रही है, हम फील नहीं कर पा रहे। बट हकीकत यह है दैट पिछला साल 2023 ऑन रिकॉर्ड ह्यूमैनिटी का सबसे ज़्यादा गर्म आ, साल था। इससे भी ख़राब स्टेटिस्टिक हमारे लाइफ के, मतलब ह्यूमैनिटी के लाइफ के, मनुष्य जाति के पूरे आ, जितने भी हम साल पीछे जाएं, जो दस सबसे गर्म साल थे उसमें से नौ पिछले दस साल में थे, पिछले डेकेड में।
हम्म।
एंड अगर एक फन तरीके से इसको देखें, आज जितनी भी गर्मी है ना, सेलिब्रेट कर लो, ये तो ठंडा है, इसके आगे तो अब और गर्म ही होने वाला है। एंड इसके से हो क्या रहा है, जो भी हमारी जॉब्स हैं, हम जिस जगह पे रह रहे हैं, हमारी इकोनॉमी जिस चीज़ पे बिल्ट है, हमारे बड़े शहर चले जाएंगे, लोगों के घर चले जाएंगे। एंड जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होंगे, आ, मैं टांग खींच रहा हूँ आपकी, बट आप तो एच एन आई हो, ठीक है, आप तो कहीं रीलोकेट कर लोगे, बट जो मिडिल क्लास है, जो गरीब है, वो कहाँ जाएगा? उसके, उसका तो एक घर है शायद से, वहीं पे उसकी लोकल लाइवलीहुड, मतलब वहीं पे वो कमाता है, वहीं पे खाता है, वो कहाँ जाएगा?
आप एक इंजीनियर हो, ऑटोमेटिकली हमें कॉलेज में यही सिखाया जाता है कि एक सोल्यूशन ओरिएंटेड माइंडसेट से सोचना चाहिए, तो सोल्यूशंस की भी बातें करेंगे, पर आई फील कि पहले इस प्रॉब्लम को गहराई से समझना चाहिए लोगों को। आ, 2006 में, 7 में जब मैं एट्थ स्टैंडर्ड नाइन्थ स्टैंडर्ड में था, तब ई वी एस हम पढ़ते थे स्कूल में, एनवायरमेंटल स्टडीज़। आई फील कि जो नेक्स्ट जनरेशन आई, जेनजीज, उन्होंने एक्चुअली ई वी एस को अपनाया अपने दिलों में। जेनजीज थोड़े ज़्यादा एनवायरमेंटली कॉन्शियस होते हैं, पर the world is not run by Gen Zs right now.
That is the problem. या
<laughs> जब वो पावर में आ जाएंगे, जब वो पॉलिटिशियन बनेंगे 30-40 साल बाद, तब शायद चेंजेस होंगे।
उतना समय नहीं है अपने पास, उतना समय नहीं है। सो मैं सॉरी आपको मैं काट लूँ, उत-, उतना, उतना समय नहीं है हमारे पास में, क्योंकि आ, अभी जो सारी कंट्रीज आपस में डिस्कस कर रहे हैं वो एक, एक, एक मेट्रिक के ऊपर सोच रहे हैं कि 1.5, अ, डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर ये बढ़ गया तो इरिवर्सिबल चेंजेस हो जाएंगे।
नहीं, गो फॉर इट।
इरिवर्सिबल चेंजेस हो जाएंगे ओशंस में, इरिवर्सिबल चेंजेस हो जाएंगे हमारे, अ, प्लैनेट के टेम्परेचर में, और इसके वजह से पूरा इकोसिस्टम हिल जाएगा एंड वो आप वापस से रिकवर नहीं कर सकते
एक डिग्री चेंज की वजह से।
आधे डिग्री चेंज की वजह से।
पर लॉजिक क्या है, मतलब आधे डिग्री चेंज की वजह से क्या क्या हो सकता है?
जैसे यहाँ पे आधा डिग्री चेंज होगा ना, आ, पानी है, 0 डिग्री सेल्सियस पे बर्फ़ है, 0 डिग्री सेल्सियस पे ही पानी भी है। वो बर्फ़ अगर पिघल गई तो वो ओशंस में, आ, खारा पानी होता है, खारा पानी में, आ, प्योर वाटर अगर टल गया, डल गया तो उनका बैलेंस हिल के, आ, फिशेस को समझ नहीं आ रहा है कि मैं, आ, मैं स्विम नॉर्थ में करूं साउथ में करूं। ओशन में करंट्स होते हैं।
हम्म।
हमने एल नीनो करके अगर आपको, आ, लोगों को पता हो कि, आ,
हर 5 साल में मेरे ख्याल से।
हाँ, मतलब ये बड़े अपने पैसिफिक ओशन में, अटलांटिक ओशन में, आ, हवाएं जो घूमती रहती हैं, क्लाउड्स जिससे फॉर्म होते रहते हैं, आ, ये करंट ही बदल जाएंगे। आप सोचिए, सिंपल सा इम्पैक्ट है। इंडिया में बारिश कितने, आ, महीने होती है? 3-4 महीने होती है। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जून से सितंबर बारिशें होंगी।
अगर नहीं हुई तो?
जो हो रही है आजकल।
जो हो रही है नहीं हुई तो आप करोगे क्या? तीन साल इमेजिन कर लो, आपको पानी नहीं आ रहा, खेती नहीं हो रही, खाना नहीं है, अमीर तो चलो खा रहे हैं एक्स्ट्रा पैसा लगा लगा के, but what is happening to the public? And मैं तो उल्टा अमीरों को ये बोलना चाहूँगा, जब भी ऐसा होता है ना, जब बहुत लोगों के पास में कमी है एंड uh, सिर्फ जो अमीर है वो बहुत रिसोर्सेज लेके बैठे हैं, तब होता है आंदोलन, तब आता है रेबेलियन।
हम्म।
सो समय अभी है, अकल लगा लो, अमीर हो गरीब हो, हेल्प अपने अपने देश अपने प्लानट के लिए एक्ट अभी करना शुरू करें हम लोग, सो that हमें वो रेबेलियन के थ्रू जाना ना पड़े।
हम्म।
एंड uh, इसको डिस्टोपियन व्यू बोलते हैं, uh, जहाँ पे uh, सब कुछ खराब हो रखा है और उसमें लोग कैसे सर्वाइव कर रहे हैं। एंड यूटोपियन ये है कि सब अच्छा होगा,
पर हम डिस्टोपिया की ओर चले जा रहे हैं।
हम वो क्रिएट कर रहे हैं और हमारे पास में होप है uh, अभी। एंड uh, मैं क्योंकि दिन भर इस चीज़ पे काम करता रहता हूँ, थोड़ी सी टेंडेंसी हो जाती है uh, एक ब्लीक आउटलुक की, बट uh, मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि आज हमारे हाथ में वो चांस है uh, कि हम ये चेंज रिवर्स कर पाए। मैनकाइंड कभी कम नहीं पड़ी है, हमें हमें बहुत सारी दिक्कतें हैं। जब इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो रही थी सिक्सटी सेवेंटीज़ में, ये था कि भूखमरी आएगी, तब हमारे साइंटिस्ट, हमारे स्टोरी टेलर्स, हमारे पॉलिटिशियन, हमारी हमारी कंट्री सब सब वो प्रॉब्लम सॉल्व कर पाए। ग्रीन रेवोल्यूशन आया, वाइट रेवोल्यूशन आया, अभी भी आएगा। एंड इसीलिए मतलब ये भले इलेक्शन का साल है, मुझे पता है जो भी अभी गवर्नमेंट्स खर्चा कर रही हैं, गवर्नमेंट अब बोल रही है यार अब खर्चा करें ना, वोट जीतेंगे ना, अब हम climate change पे वोट जीतेंगे। मैं आपको इसका अगर एग्जांपल दूं, ऑस्ट्रेलिया में जो गवर्नमेंट अभी पावर में आई है वो climate change के मैंडेट पे आई है, आ, और ये कुछ सालों में हमें हर देश में दिखेगा, बिकॉज पब्लिक अभी मांगे कि यार हमारी लाइफ इम्पैक्ट हो रही है। बहुत ही ऑड स्टेटिस्टिक दूंगा, हम जो दूध का पैकेट है हम एक कॉर्नर कट करते हैं, हम मैगी के पैकेट का जो एक ट्रायंगल से कॉर्नर कट करते हैं ना,
हम्म।
उसकी वजह से कितना पोल्यूशन हो रहा है बताऊं क्यों? क्योंकि वो बाकी पूरा जो पैकेट है ना, बड़ा पीस, वो तो रिसाइकल हो जाता है, ये छोटे ट्रायंगल ना पकड़ में नहीं आते, ये चले जाते हैं ओशन में, ये कहीं ट्रैप नहीं होते।
उफ।
ये छोटे ट्रायंगल अभी किसने सिखाया नहीं, वो तो किसी पॉडकास्ट पे देख लिया मैंने, मुझे समझ में आया। अब मैं you know अलग तरीके से कट कर रहा हूँ, वो छोटे छोटे प्लास्टिक के पीस पकड़ नहीं रहा। बट uh, इतनी छोटी चीज़ें जो जो हम प्लास्टिक के स्ट्रॉ यूज़ करते थे, बीच में बॉम्बे में मुहिम निकाली थी सारे सिनेमा हॉल में, आप प्लास्टिक का स्ट्रॉ यूज़ नहीं करोगे, पेपर का करोगे। छः महीने तक तो ये चीज़ अच्छे से फॉलो हुई, ये फिर रिवर्स हो गई।
मतलब लोग अभी प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं।
हाँ गवर्नमेंट अलाउ कर रही होगी। कुछ ना कुछ तो पुश एंड पुल हुआ होगा इंडस्ट्रीज़ और गवर्नमेंट के बीच में। बट बट यहीं पे हमें जो वो सपोर्ट करना थोड़ी सी कठिनाई खुद बेयर कर लो। आई थिंक खाने पे तो अलग ही दिक्कत है कि हम इतने पेस्टिसाइड वाला खाना खा रहे हैं बट जो भी खाना वेस्ट हो रहा है आ, अगर हम कम हम कम कंज्यूम करना अगर हम वेस्टेज हम अगर कम करना अगर वो पॉसिबल हो पाया आ, उसके वजह से मतलब पूरा जो एग्रीकल्चर है हमारी इतनी पॉपुलेशन जो अटकी पड़ी है जो खाने की कमी है इन्फ्लेशन जिसकी वजह से होता है आ, वो कम होना पड़ेगा। बट ये आई थिंक मुश्किल है और ये जब ना मतलब आ, क्या बोलते हैं लास्ट रिसोर्ट वाला प्रॉब्लम आता है ना तब गवर्नमेंट यहाँ पे इंसिस्ट करते हैं। चाइना में हुआ। आई डोंट नो आपने तीन चार साल पहले देखा होगा चाइना ने बोला आप खाना इतना वेस्ट ही नहीं कर सकते। आपको आपको जेल में डालेंगे। चाइना में तो ये होता है जेल में डालेंगे आपको आपको टैक्स ज़्यादा लग जाएगा। बट उन्होंने इस हद तक उन्हें जाना पड़ा। हमारे तो हम स्वच्छ भारत अभियान की बात कर रहे हैं चाइना में वो लोगों का क्या खाना खा सकते हो नहीं खा सकते हो उन्हें इंसिस्ट करना पड़ रहा था। वो भले कितने भी डिक्टेटोरियल कंट्री में है कोई ये करना नहीं चाहता क्योंकि पब्लिक आपके अगेंस्ट रिवोल्ट करेगी बट चॉइस नहीं बची। आ, आप कितना खाना खा सकते हो कितना खाना वेस्ट कर सकते हो इस हद तक गवर्नमेंट को घुसना पड़ा किसी और देश में। किसी दिन हमारे यहाँ भी घुसना पड़ेगा अगर हमने खुद से वो चीज़ें नहीं बदली तो। एंड हम रात को एसी लगा रहे हैं। अब मुझे लगता है कि जैसा बोला कि भूखे पेट भजन नहीं होता हर कोई चाहता है अपने फैमिली को बेटर लाइफ देना। आप कैसे किसी को भी बोलोगे मिडिल क्लास को भी बोलोगे कि यार एसी तुम कम यूज़ करो पॉसिबल है कोई मानेगा।
हम्म।
कितनी भी आग लगी हो ना कहीं पर अरे आप अपने फैमिली को बेस्ट लाइफ देना चाहते हो तो मुझे लगता है कि एसी का पेनिट्रेशन तो बढ़ेगा ही बट आप वो बिजली आप कहाँ से कंज्यूम कर रहे हो? वो आप कोयले वाली बिजली जो पोल्यूशन क्रिएट कर रही है वो या आप CleanEnergy कंज्यूम कर रहे हो?
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।